जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैंने 2600 मैथ करवा दी है। जब मैंने किताब कराई वॉल्यूम नंबर 1, वॉल्यूम नंबर 2, इसमें 64 सेट 2600 मैथ के ही हैं। मैं उनको जो वॉल्यूम नंबर 1 का हमने कराया हुआ है उस वीडियो में थंबनेल लगाकर वीडियो को हम अपलोड कर रहे हैं, जिससे कि आप प्रॉपर सीख सकें। आपको हम थोड़ा सा बता भी देते हैं तेजी के साथ। देखिए, जैसे आप 2600 मैथ का पहला सेट लगा रहे होंगे, सेट में जो हमारे सॉल्यूशन होंगे वो इसी सीरियल से रहेंगे। सॉल्यूशन का सीरियल यही रहेगा, बट जो ये नंबरिंग का सीरियल है ये नहीं, सो, मतलब क्वेश्चन यही रहेगा, बस ये नंबरिंग नहीं रहेंगी। नंबरिंग आगे पीछे की रहेंगी तो उससे मैटर नहीं है, आपको क्वेश्चन के सारे सीरियल से प्रॉपर मिल जाएगा। मैं डेली 2 वीडियो यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा जिससे आप सीख सकें। ठीक है, तो सेशन को एंजॉय कीजिए। हेलो एंड वेलकम, मैं यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे 16 जनवरी शिफ्ट 2 में भी ये 26 नंबर सेट है जो कि आपको बढ़िया से पढ़ाया जाएगा। तो सेशन का स्टार्ट करते हैं बड़े धैर्य और संयम के साथ। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने क्या कहता है? कहता है 180 डिवीजन में 20 ऐसे, बोलो हाँ, और 15 माइनस 6 जिसे 9 कहेंगे, 15 माइनस 6 जिसे 9 कहेंगे, और 24 में 18 कम कर दो तो 6 आएगा। यस या नो? ठीक है, बात को समझो मगर प्यार से। प्यारे दोस्तों, 180 ऐसे रखेंगे, यहां देखा जाए यहां 20 और ये आ जाएगा 20 और गुणे 15 मतलब 300। दोस्तों 0 से 0 काटो, 6 से ऊपर 3 बार में गया, 6 से नीचे 5 बार में, तो 3/5 इसका आंसर आएगा। देखा गया कोई ऑप्शंस में मैच नहीं कर रहा है, तो इसका 3 गुना 9 और इसका 3 गुना 15, 9/15 फिर आंसर कहलाएगा, ऑप्शंस नंबर डी। भाई ये तो कट रहा है जो कि 3/5 आ गया, अरे बोलो हाँ। अब देखा जाए ये तो कोई ऑप्शंस में है नहीं, तो इसका 3 गुना 9 और इसका 3 गुना 15 होता है। That's why the right answer of this question nine by fifteen.
पहले क्वेश्चन की अपार सफलता के बाद दूसरा क्वेश्चन, जी हां दोस्तों, जो ये वाला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, तो इसका जो ट्रेडिशनल मेथड है वो सब हमने यूथ कंपटीशन railway में पढ़ाया हुआ है, हाईटेक ही बताते हैं। जब भी हमने बताया है इस क्वेश्चन को तो हमेशा कहा है कि पैसे से भाग दो और क्वांटिटी को ऊपर रखो। कह रहा है एक रुपए में दस की दर से, तो एक रुपए में दस की दर से। फिर आगे बोला गया एक रुपए में कितनी टॉफी बेची गई, तो एक रुपए में एक्स टॉफी बेची गई। और हमसे खुल के कहता है पच्चीस परसेंट का लाभ। पच्चीस परसेंट लाभ मतलब सौ की चीज एक सौ पच्चीस पे बेचना, यानी एक सौ पच्चीस परसेंट निकालना है। मासूम से दोस्तों एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू पांच बटा चार होती है, बच्चा बच्चा जानता है। पांच से ये दो बार, दो में चार का गुणा होगा, x बराबर आठ आएगा, यानी इस क्वेश्चन का आंसर आठ आएगा क्वेश्चन नंबर तीन का। चले प्यार से सीखेंगे, मोहब्बत के साथ सीखेंगे। सबसे बड़ी बात, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए तेजी के साथ। जी हां दोस्तों, बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए और लाइक और शेयर कर दीजिए। आप जैसा कि जानते हैं कि इसका वॉल्यूम नंबर टू भी आ गया है, हम उसे भी कराएंगे। जी हां दोस्तों, पर वॉल्यूम नंबर टू में क्या करेंगे, लाइव क्लास फ्री रखेंगे। रीजन क्या है कि बच्चा त्योहारों में बिजी है, हर चीज में बिजी है, तो बच्चे को लाइन में लाने के लिए लाइव क्लास फी रखी जाएगी उसकी, और रिकॉर्डेड क्लास जब पैसे लिए जाएंगे तो वो सीरियस होके पढ़ेगा। मैंने समझ लिया है कुछ चीजों को भी। तो एक रेलगाड़ी पांच घंटे में दो सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक निश्चित दूरी तय करती है। यदि किसी हवाई जहाज को पैंतालीस मिनट में समान दूरी तय करे करनी हो तो उसे किस चाल से यात्रा करनी चाहिए? मासूम से दोस्तों, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो पांच घंटे में दो सौ चालीस किलोमीटर, जी हां, तो दो सौ चालीस पंजा बारह सौ किलोमीटर, बारह सौ किलोमीटर अब ये तय करना है पैंतालीस मिनट में। तो स्पीड चाहिए केएमपीएच, यानी साठ मिनट में तय हुई स्पीड चाहिए। त, तरीका क्या होता है बच्चा, यहां पंद्रह से तीन बार, पंद्रह से चार बार, तीन में किसका गुणा करें कि बारह सौ हो जाए तो चार सौ का, तो चार में किसका गुणा करें कि बारह सौ हो जाए तो सीधी सी बात है, सॉरी सोलह सौ हो जाएगा।
फिर से समझो, हमसे कह रहा है 5 घंटे में 240 किलोमीटर, तो डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। तो दो सौ, ए, बारह सौ किलोमीटर 45 मिनट में आप तय करना है ये दूरी। तो बस आप यहां लॉजिक को समझो, तो 45 मिनट में इतना तय किया तो 60 मिनट में कितना, तो स्पीड हो जाएगी 1600 किलोमीटर प्रति घंटा। अगर किसी को 1% भी कंफ्यूजन है, डरे नहीं, सीखे। आप डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। बोलो हाँ। स्पीड 240 की है, समय 5 घंटा है, अरे बोलो हाँ। 45 मिनट को 3/4 घंटा बोलते हैं और स्पीड एक्स चाहिए, बस इसे भी सॉल्व करेंगे, आंसर यही आएगा। कहते हैं 3 से ये जाएगा 80 बार, बोलो हाँ। 8 चौका बत्तीस, पंजा सोलह सौ, यानी x बराबर 1600। यहां से भी आप आंसर को समझ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 8 समझ में आ गया होगा। प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10 को लगाएंगे बहुत प्यार से और बहुत अच्छे से। कहता है क्या कि पंद्रह माइनस पंद्रह माइनस ब्रैकेट में six plus six into six plus six into six और प्लस टू प्लस फाइव। जी हां दोस्तों, टू प्लस फाइव का मान ज्ञात कीजिए। आप एक चीज देखो, ये 36 हो जाएगा और ये 6 42, तो 15 माइनस 42 और 5 2 7। पर एक चीज देखो यहां पर गौर से, वो डिवीजन का सिंबल है जो कि हमने प्लस लगा रखा है, ये किताब में डिवीजन है, फोटो खींचने में सही नहीं आया, ये डिवीजन का सिंबल है। 7 से भाग दोगे सात छंग बयालीस होता है, तो 15 माइनस 6 जो कि 9 आ गया। जी हां दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर 9 आएगा। बोलो हाँ। बहुत प्यार से, बहुत संयम से पढ़ाया जाएगा और अच्छे से समझाया जाएगा। चलिए, तो आप लोग बढ़िया से सीख रहे हो ऐसा माना जाता है। चलिए एक बात बता देते हैं, बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर टेक्स्ट बुक का स्पीड टेस्ट महंगा हो गया है। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत कम दामों में है ये। ये 3 साल का पास है जो कि 490 रुपए का है। 490 वैसे तो महंगा हो गया है, पर अगर आप मेरा कूपन कोड लगाते हैं, मेरा कूपन कोड यानी PA10, जो टेक्स्ट बुक का 3 साल का पास वो 699 का हो गया। अगर आप इसमें PA10 लगाते हो, ये PA10 ऐसा लगाने से सीधे ये 490 रुपए में आ जाएगा। जी हां, दशहरा ऑफर चल रहा है जबरदस्त इसमें, और ये 3 साल का पास होगा जिसमें 209 रुपए ऑफ हो जाएंगे सिर्फ हमारे PA10 लगाने से। आने वाले समय में भी आप स्पीड टेस्ट लीजिए, जब भी लीजिए PA10 लगाएंगे आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिलेगा। जी हां दोस्तों, ठीक है। और टेक्स्ट बुक में भर भर के स्पीड टेस्ट आते हैं और सभी एग्जाम के आते हैं।
किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, स्पीड टेस्ट लगाना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि एग्जाम का पैटर्न बदलता रहता है और स्पीड टेस्ट डिसाइड करता है कि आप कहां पर हो। जी हां, चलिए बाकी डिस्क्रिप्शन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 10 के बाद क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने। हमने बताया है एक व्यक्ति 10 मिनट में 500 मीटर लंबी सड़क पार करता है, व्यक्ति की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में ज्ञात कीजिए। मासूम से दोस्तों, जब कोई मैन किसी पोल फ्लैग ट्री को क्रॉस करता है तो वह अपनी ही लेंथ को क्रॉस करता है। यहां पर कह रहा है 10 मिनट में 500 मीटर लंबी सड़क पार करता है व्यक्ति की चाल, तो यहां मैं और कुछ तो दिया नहीं गया, तो आप मोटा मोटा समझो 10 मिनट में वह व्यक्ति 500 मीटर चलता है तो 60 मिनट में कितना चलेगा? तो आप कहोगे इसमें 6 का गुणा करो तो इसमें भी 6 का गुणा कर लो, गुणा कर लोगे तो ये 3000 मीटर हो जाएगा और 3000 मीटर को 3 किलोमीटर कहते हैं, तो 3 के एम पी एच हो जाएगा क्योंकि ये घंटा हो गया। तो 3 K M P H is the right answer of this question. 11 का आंसर 3 के एम पी एच आएगा। चलिए 12 नंबर लगाइए मगर प्यार से। चलिए प्यारे दोस्तों, कोई भी कंफ्यूजन में डाउट हो मतलब क्वेश्चन में, तो उसे दोबारा देखिए। एक बच्चा कह रहा है 8 नंबर फिर से बताओ। हे देवता, बताया था दूसरा मेथड, मैं समझ गया था। आप क्या करो, स्पीड इंटू टाइम ऐसे कर लो और 45 मिनट को 3/4 घंटा कहते हैं और एक्स, तो L H S R H S के बराबर एक्स निकाल लो। समझ गए। 12 नंबर क्वेश्चन सीखिए हमारे साथ बहुत मोहब्बत से। सभी लोग सेशन को शेयर कर दीजिए और प्यार से पढ़िए, प्यार से पढ़िए, मुस्कान के साथ पढ़िए। एक समचतुर्भुज का परिमाप 68 सेंटीमीटर है, इसके एक विकर्ण की लंबाई 16 है, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या है? सभी बच्चे जानते हैं कि समचतुर्भुज को इंग्लिश में रोम्बस कहते हैं और इसका अर्थ सारी भुजाएं बराबर। 68 में 4 से भाग दे दो, मतलब ये सारी की सारी भुजाएं बराबर है। सभी जानते हैं कि समचतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं। नहीं जानते तो यूथ की किताब पढ़ो जो हमने पढ़ाया है, वहां थ्योरी बताइए। कहता है एक विकर्ण 16 है, अगर एक विकर्ण 16 है तो बाइसेक्ट करता है बराबर भागों में डिवाइड, 8 8 और 8 17 15 ट्रिपलेट्स होता है, क्योंकि ये तो 90 है, तो 8 15 17 ट्रिपलेट्स, तो ये 15 तो ये भी 15 हो जाएगा, ये दोनों 15 15 हो जाएंगे। कह रहा है समचतुर्भुज का एरिया, प्यारे दोस्तों, अगर हम समचतुर्भुज का एरिया बताएं तो एरिया होता है वन बाई टू डायगोनल का into D one into D two, तो वन बाई टू ऐसे डायगोनल, पहली डायगोनल पंद्रह दूनी तीस हो जाएगी, दूसरी आठ दूनी सोलह हो जाएगी। दो से ये पंद्रह बार में गया, पंद्रह गुणे सोलह दो सौ चालीस आ गया, पंद्रह गुणे सोलह दो सौ चालीस आ गया। मतलब समचतुर्भुज का जो एरिया होगा मासूम से दोस्तों दो सौ चालीस होगा। ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन सीखिए हमारे साथ बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चीजों को सीखते रहिए, निरंतर अभ्यास करते रहिए। जी हां दोस्तों, कहता है यदि a is to be बराबर root seven is to root three तो इसका मान बताइए। मासूम से दोस्तों बहुत अच्छे समझिए, a अपॉन बी बराबर root seven upon root three, ये हमसे कहा जा रहा है, बोलो हाँ। और हमसे कहता है कि three A plus two B upon three A minus two B का मान बताइए, three A plus two B upon three A minus two B का मान बताइए। एक बात को समझो, ए की वैल्यू रूट सेवन हो गई, बी की वैल्यू रूट थ्री हो गई, उठाकर यहां रख दो, उठाकर यहां रख दो। जब आप रूट सेवन रखोगे तो ये हो जाएगा three root seven, two root three, three root seven minus two root three, बोलो हाँ। अब एक बात को बहुत अच्छे समझना, ऊपर रूट थ्री कॉमन ले लो, जहां आप रूट थ्री कॉमन लोगे तो ये तीन नहीं बचा, अब ये रूट थ्री हो गया, root three into root seven तो ये रूट इक्कीस हो गया। जो लोग नहीं समझ पाए फिर से समझो, क्या इस वैल्यू को हम रूट थ्री गुणे रूट थ्री गुणे रूट सेवन लिख सकते हैं? बिल्कुल, ये चीज कॉमन लोगे तो इसका गुणा ये हो जाएगा, बस यहां पर प्लस का टू ऐसे ही, सिमिलरली नीचे भी ऐसे रूट थ्री कॉमन लिया तो ये रूट इक्कीस माइनस टू ऐसे, इसका इसका हैप्पी बर्थडे। अब मेरी बात को समझना, ऊपर जो वैल्यू उसे लिख सकते हैं टू प्लस रूट इक्कीस, नीचे को माइनस टू प्लस रूट इक्कीस लिख सकते हैं। यही इसका आंसर होगा, जो ऑप्शंस मैच कर जाए वही आंसर है। ठोको लाइक, बोलो हाँ। चौदह के बाद पंद्रह नंबर। प्यारे दोस्तों बहुत प्यार से पढ़ेंगे, मैंने अब सोच भी लिया है, आपको हम बता भी दें, आने वाले समय में, आने वाले समय में आपको बता दें, जो आप इसका नेक्स्ट सेट कराएंगे जो बत्तीस वाला, उसे पेड करने वाला हूं। क्यों? क्योंकि बच्चा सीरियस नहीं है, लाइव क्लास में नहीं आता, ठीक है, इतना अच्छा बताते भी हैं, प्रॉपर सेट कराते हैं आपको, तो जहां हम उसको पेड कर देंगे वहीं बच्चा लाइव आ जाएगा, सीधी सी बात है।
क्यों? क्योंकि अभी इस, इन सब चीजों को वो हल्के में ले रहा है, मैं जानता हूं। तो ऑटोमेटिक लोग लाइव आएंगे, यही सत्य है। आने वाले समय में पैसा जाएगा तो ऑटोमेटिक आएगा, फ्री में कौन सब क्या लगता है नहीं, जैसे कोई चीज फ्री में मिल रही हो, अरे ये बेकार होगी। जब 4 रुपया जेब से जाता है तब समझ में आता है। आपको ये नहीं मालूम होगा, आज हम बता दे रहे हैं, जितने भी बड़े यूट्यूबर हैं मार्केट के अंदर, जिनके मिलियन में सब्सक्राइबर है, 3 मिलियन, 4 मिलियन, 5 मिलियन, 2 मिलियन, ठीक है, हफ्ते में एक वीडियो डालते हैं, वो भी कोर्स बेचने के लिए। तब बच्चा बड़े अच्छे टीचर हो, भगवान हो तुम, सर आप ही जो पढ़ाते हो वही पेपर में आता है। क्यों? क्योंकि आप समझ रहे होगे एक ही वीडियो आता है और यहां दिन में 4 ठो वीडियो तो कोनो वैल्यू ही नहीं, कहता फर्जी टीचर है। ऐसा होता है, मानसिकता है लोगों की। 27 81 का लघुत्तम समावर्त है और महत्तम समावर्त ज्ञात कीजिए। अगर हम एलसीएम की बात करें तो 27 81 का एलसीएम 81 होगा, और एचसीएफ की बात करें, एचसीएफ तो 27 81 में कॉमन 27 ही है, यही इसका आंसर है। 81 और 27, जी हां दोस्तों, 81 और 27। क्वेश्चन नंबर 16 लगाएंगे बहुत प्यार से और बहुत मोहब्बत से। क्वेश्चन नंबर 16, यदि a बराबर तीन बटा सात बी है तो eight A minus B upon two A plus three B का मान ज्ञात कीजिए। मासूम से दोस्तों, a बराबर थ्री बाई सेवन बी है तो, तो हम करेंगे क्या, a अपॉन बी ऐसे लिखेंगे और थ्री बाई सेवन, बी के सामने 7, a के सामने 3, जी हां बी के सामने 7, a के सामने 3, तो जैसे एट ए माइनस का बी हो गया upon two A plus three B हो गया। मासूम से दोस्तों जब हम ए बराबर यहां रख देंगे तो आठ त्रिका चौबीस हो जाएगा और ये 7 ऐसे हो जाएगा, यहां रख दोगे तो 6 ऐसे हो जाएगा, 7 यहाँ 21 हो जाएगा, तो 24 में 17 गया, सॉरी 7 गया तो 17 आया और 21 और 6 27, सत्रह बटा सत्ताईस इज द राइट आंसर 16 का। चलिए प्यार से पढ़िए हमारे साथ बहुत अच्छे से।
अमरेश जी कहते हैं मेरे चौहत्तर नंबर है एनटीपीसी में और कह रहे हैं स्नातक। अरे मेरे भाई चौहत्तर नंबर तुम्हारा हो जाएगा, तुम्हारा हो जाएगा, टेंशन ना लो, ठीक है। फालतू में अभी ट्वेल्थ क्लास में और डिप्रेस हो रहे हो, पता नहीं। अरे चौहत्तर नंबर बहुत नंबर ले आए तुम, ठीक है देवता, तुम्हारा हो गया। विकास तीस हजार रुपए में एक पुरानी बाइक खरीदता है और इसकी मरम्मत पर पांच हजार खर्च करता है। यदि वह उस बाइक को बयालीस हजार रुपए में बेचता तो उसका प्रतिशत लाभ क्या है? तीस हजार में खरीदता है और उसकी मरम्मत में पांच हजार खर्च करता है, यदि वह उस बाइक को बयालीस हजार में बेचे तो उसका प्रतिशत लाभ क्या है? तो मोटा मोटा समझो तीस हजार और पांच हजार, तो ये हो गया कितना, पैंतीस हजार, थर्टी फाइव थाउजेंड। और बेचता कितने पे है, बयालीस हजार पे। तीन जीरो से तीन जीरो काट दीजिए, रेशियो ले लो, सात से ये पांच बार, सात से ये छह बार, यस या नो। अब आप खुद बताओ, पांच की चीज अगर छह में बेचेगा तो एक कमाएगा, पांच पे इंटू हंड्रेड, ट्वेंटी परसेंट का खेला हो गया। कितने का? ट्वेंटी परसेंट का खेला हो गया। The right answer of this question guys twenty percent, पच्चीस का आंसर ट्वेंटी परसेंट। चलिए चौंतीस नंबर सीखेंगे मगर प्यार से। क्या कहता है कि एट ऐसे ही और आपके सामने एक बटा दो, एक बटा चार, तो एक बटा दो को पचास पैसा बोलते हैं, एक बटा चार को पच्चीस, तो पचहत्तर पैसा मतलब तीन बटा चार, तो तीन बटा चार गुणे सोलह, चार से ये चार बार में गया, बारह आठ बीस, इसका आंसर बीस आएगा प्यारे दोस्तों। चौंतीस का आंसर बीस। ठोको लाइक, बोलो हाँ। बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए, एक दिन आपको वास्तव में खुशी मिलेगी, क्योंकि जो बच्चा धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ता है, एक दिन उसको ऑटोमेटिक मालूम नहीं चलता और कब उसको सफलता मिल गई। कहता है इस क्वेश्चन में कि थ्री एक्स ऐसे है, ऐसे लिख दिया, आठ चौका बत्तीस, देखो यहां पर खतरा है, चार ऐसे, अब यहां आठ बटा नौ ऐसे लिख देना जिससे गलत नहीं होगा, और यहां पर x बाई थ्री ऐसे माइनस का वन, ये चीज यहां आया तो घटाओगे नौ में से एक गया, आठ बाई तीन एक्स हो गया, और माइनस का वन ये उधर गया, माइनस का बत्तीस बटा नौ। सभी लोग कहते हैं कि माइनस का इकतालीस ऊपर हो गया, बोलो हाँ, नीचे नौ और ये आठ बटा तीन एक्स के, तीन से ये जाएगा कितनी बार में, तीन बार में, तो x बराबर माइनस का forty one upon twenty four. इसका जो राइट आंसर आएगा माइनस का इकतालीस बटा चौबीस आएगा। हर चीज को सीखिए बहुत प्यार से, बहुत अच्छे से।
ग्यारह बजे ये सेट कराए जा रहे हैं, ठीक है। छब्बीस सेट हो गए, अब छह बचे हैं। प्रॉपर प्लेलिस्ट बनी है, एक बार आप देखिए, खुशी मिलेगी। छत्तीस के बाद अब चलेंगे इकतालीस नंबर में। प्यारे दोस्तों, इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है एक्स स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर बराबर sorry x square plus one बराबर two x. Hit and trial कर दो, इसमें x बराबर वन पे ये सेटिस्फाई कर रहा है। आप भी जानते हो कि x plus one by x बराबर अगर टू होता है, हमेशा वन रखते हैं, कम से कम पचासों बार हम लोग जाने, तो बस रखा तो वन माइनस वन जीरो आंसर आएगा। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, सीधे आंसर लाना। चलिए प्यार से सीखेंगे, मोहब्बत से जानेंगे। दोस्तों पढ़ते रहिए, मुस्कुराते भी रहिए और चीजों को सीखते भी रहिए। कहता है एक सौ बीस पेनों का क्रय मूल्य एक्स पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो एक सौ बीस का जो सीपी है वो एक्स के एसपी के बराबर है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. यदि लाभ पच्चीस परसेंट है, धैर्यपूर्वक समझेंगे, सीपी अपॉन एसपी लिख दो और एक्स अपॉन एक सौ बीस। कह रहा है लाभ पच्चीस परसेंट है, पच्चीस परसेंट का अर्थ होता है एक बटा चार, मतलब चार की चीज पांच में बेच रहे हो, तो पांच बराबर अगर एक सौ बीस यानी चौबीस का गुणा हो रहा है तो चार बराबर छियानवे हो जाएगा, चौबीस का गुणा, तो इसका जो क्रय मूल्य आएगा वह छियानवे आएगा। कितना आएगा? छियानवे। क्वेश्चन पढ़ो, एक सौ बीस वस्तुओं पेनों का क्रय मूल्य एक्स के विक्रय मूल्य के बराबर, तो CP upon SP x upon एक सौ बीस। कह रहा पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है, पच्चीस परसेंट का लाभ क्या, जब कोई चीज चार की होती है पांच में बेचोगे तो पच्चीस परसेंट कमाओगे, तो पांच बराबर एक सौ बीस तो एक बराबर चौबीस, गुणा कर दो छियानवे आंसर चवालीस का। उनचास नंबर क्वेश्चन, सभी लोग जानते हैं कि x अपॉन वाई बराबर दो बटा तीन दिया है, क्वेश्चन में रख दो, पांच दूना दस हो जाएगा और तीन त्रिका नौ हो जाएगा। बोलो हाँ, नीचे रखोगे दस में से नौ घटा दो तो उन्नीस इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर नाइनटीन इज टू वन आएगा फोर्टी नाइन नंबर का। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन सीखेंगे बहुत अच्छे से, बिल्कुल यूथ का मेंसुरेशन जो बचा है धीरे से कराते हैं, ठीक है, कराते हैं। आप, आप लोग भी लाइव नहीं आते हो फिर भी हम करा दिए हैं नाइंटी परसेंट किताब, वो भी फ्री में। सबसे बड़ी बात फ्री में कराया। आप देखो शायद ही कोई यूट्यूब के अंदर टीचर होगा जिसके पैंतालीस वीडियो के ऊपर यूपीएसआई के फ्री में आए हो, किसी वीडियो में ये नहीं कहा कि पैसा दो, समझ रहे, करा देंगे, भले आप देखो चाहे ना देखो।
x प्लस वाई बराबर पांच, एक्स वाई बराबर छह, तो क्या होगा? X cube plus Y cube का मान बताइए। मासूम से दोस्तों बहुत अच्छे से समझो, ये जो छह है इसका अर्थ होता है दो गुणा तीन, बोलो हाँ। X को दो रखो, y को तीन, तो देखो दो तीन पांच होता है, दो गुणे तीन छह होता है, दो का क्यूब आठ होगा, तीन का क्यूब सत्ताईस होगा, सत्ताईस और आठ पैंतीस इज द राइट आंसर. ये बहुत प्यारा तरीका है, आप इससे लगाइए। ऐसे क्वेश्चन हमारे सीजीएल के एग्जाम में बहुत आते हैं। एक बहुभुज के आंतरिक कोणों के मापों का योग 3240 है, बहुभुज में भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए। सभी लोग जानते हैं कि बहुभुज में सभी कोणों का योग जो होता है वो n minus two into एक सौ अस्सी होता है। Sum of all angles, sum of all interior angle in a polygon n minus two one eighty होता है, जिसका योग हमें दिया गया है 3240। बोलो हाँ। कहते जीरो से जीरो काटो, बोलो हाँ, और 18 से ये जाएगा 18 बार में, यानी n माइनस टू बराबर अट्ठारह, तो n बराबर 20। The right answer of this question 20। अट्ठावन का आंसर 20 आएगा मेरे मासूम से दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 59 बहुत प्यार से सीखेंगे, बहुत अच्छे से सीखेंगे। ठोको लाइक, बोलो हाँ, और सीखेगा इंडिया हमारे साथ। जी हाँ दोस्तों, हर चीज को सिखाएंगे बहुत धैर्य, संयम और विवेक के साथ। कहता है वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें 25 जोड़ने पर प्राप्त संख्या 25, 36 और 40 से पूर्णतः विभाज्य हो। 25, 36, 40 से पूर्णतः विभाज्य हो। मासूम से दोस्तों कह रहा है जोड़ने पर, तो आप क्या करो सभी ऑप्शन में जोड़ दो। पहला 2225 लिखा है तो 2250 लिख दो, 25 जोड़ दिया। फिर 3575 लिखा है, 25 जोड़ दो, 3600 हो जाएगा। हम लोग वाया ऑप्शंस खेलेंगे। 3725 में 25 जोड़ दो, 3750 हो जाएगा। और अंतिम में 25 लिखा तो 50 हो जाएगा। अब आपके पास संख्या है 25, 36, 40। मोटा मोटा खेलेंगे, मोटा मोटा खेलेंगे। पहली बात तो ये 36 न चौ को 36 होता है, यानी 4 का भी मल्टीपल और 9 का मल्टीपल। पहले देखो 4 का मल्टीपल, ये 4 से जाएगा नहीं, ये 4 से जाएगा नहीं, ये 4 से जाएगा नहीं, खत्म, मुद्दा ही खत्म। आंसर 3600 वाला जिसको हम बोलेंगे 3575। वाया ऑप्शंस किया। यूथ का एलसीएम एचसीएफ अगर आपने मेरे कॉन्सेप्ट से पढ़ लिया, हर एक क्वेश्चन सेकंडों में बनेगा। किसमें? सेकंडों में बनेगा, मिनट तो पहुंचोगे ही नहीं। एक बार पढ़ के देखिए एलसीएम एचसीएफ यूथ का हमारे अकॉर्डिंग।
60 नंबर क्वेश्चन सीखिए मगर प्यार से। प्यारे दोस्तों जबरदस्त तरीके से बताते हैं। 26 सेट हो गए हैं, 6 बचे, वो भी धीरे से आपको करा दिए जाएंगे। तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कहता है यदि ए कॉट थीटा बराबर बी और इसका मान ज्ञात कीजिए। दोस्तों ए कॉट थीटा बराबर बी, ए कॉट थीटा बराबर बी के है तो कॉट थीटा की जो वैल्यू होगी वो बी बाई ए, और कॉट थीटा को हम लोग बोलेंगे cos theta upon sine theta. Yes या नो? बिल्कुल। अब एक चीज देखो, इस क्वेश्चन में जहां जहां कॉस दिखा वहां बी रख दो, जहां साइन लिखा वहां ए लिख दो। तो पहले में लिखा है ए कॉस थीटा, तो यहां बी रख दो, तो A cos theta, A cos theta, तो कॉस थीटा की जगह बी रखा तो ए बी हो गया, minus B sine theta, sine theta की जगह ए, तो ये भी ए बी हो गया। नीचे अभी कुछ भी हो पर ऊपर जीरो हो गया, नीचे से भाग दोगे, यहां कुछ भी हो उससे भाग दोगे, शून्य आंसर आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर जीरो आएगा 60 नंबर का। सर कैसे, आप स्वयं समझ गए होंगे कि कॉस थीटा की जगह बी रखा तो ऊपर हो गया ए बी, और साइन थीटा की जगह ए रखा तो फिर A B, A B minus A B zero, नीचे अब कुछ भी आ रहा हो, वैसे भी तो नीचे जीरो नहीं आना है, तो zero is the right answer. 60 के बाद 61 नंबर क्वेश्चन, बढ़िया से पढ़िए, प्यार से सीखिए हमारे साथ। हर चीज को पढ़ाया जाता है प्यार मोहब्बत से। यदि एक बेलन की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है और इसकी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 172 सेंटीमीटर है तो आयतन क्या होगा? यदि एक बेलन की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है और इसकी ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 172 सेंटीमीटर है तो आयतन क्या होगा? बात को समझना, बेलन की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर और ऊंचाई 172 है, तो इसका आयतन क्या होगा? प्यारे दोस्तों आप भी जानते हो पाई आर स्क्वायर एच होता है, पाई मतलब बाईस बटा सात, आर मतलब पांच गुणे पांच और एक सौ बहत्तर। देखा जाए सारे ऑप्शंस पाई बेसिस पे हैं तो यहां पाई ऐसे रख दो। अब ये 25 का गुणा करो, 25 दूना 50, 5 हासिल, 25 सत्ते एक सौ पचहत्तर, 5 अस्सी, 18 हासिल और 25 और 18 तिरालीस, तिरालीस सौ pi is the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर 4300 पाई आएगा मासूम से दोस्तों।
ये क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है, टफ नहीं है, प्यार से सीखेंगे, मोहब्बत से जानेंगे। हर चीज को पढ़ाता हूं मगर प्यार से। एक बच्चा कह रहा आपका कोर्स लेना है बेसिक से। देखिए, अगर आप सिर्फ जीवन में group d की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारा कोई कोर्स मत खरीदो, इतना यूट्यूब में पढ़ा दिया है, जैसे यूथ railway पूरा का पूरा यूट्यूब में पढ़ा रखा है, ठीक है, साथ ही साथ r s aggarwal पढ़ा रखा है। अगर आप NTPC cbt 2 1 और सीजीएल के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो 9 बजे रात को जुड़िए, बढ़िया से पढ़िए, तब आप डिसाइड करना कि कोर्स खरीदना है कि नहीं। समझे नहीं, बिना डेमो के कोई कोर्स नहीं, मुद्दा खत्म, ठीक है। ऐसे सब मोह माया है, अभी सिर्फ पढ़ाई पर फोकस। एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल इतना है प्यारे दोस्तों, ये एक वर्गाकार मैदान है, बात को समझो मगर प्यार से। अगर ये ए है, ये ए है, तो ये ए रूट टू होगा, बोलो हाँ। और मैं आपसे कह दूं कि अगर मैं यहां रूट टू से भाग दे दूं तो यहां पर भी रूट टू से भाग और यहां भी रूट टू से भाग हो जाएगा। यस या नो। एक वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल 7200 है प्यारे दोस्तों। ए स्क्वायर बराबर 7200 है, तो ए बराबर 3660 रूट टू आएगा, मतलब ये चीज 60 रूट टू आएगा, ये भी 60 रूट टू आएगा और इसकी डायगोनल 120 हो जाएगा क्योंकि रूट टू का गुणा 120। अब हमसे कहता है कि इसमें 4 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से नियत चाल से एक साइकिल द्वारा मैदान को विकर्ण पार करने में कितना समय। यहां से एक व्यक्ति चलता है और यहां तक जाता है और उसे 120 तय करना है, पर हमसे यहां बोल रहा है क्या 4 किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और उसमें वह 4 किलोमीटर यानी 4000 मीटर, पर हमें चलाना है 120 मीटर। हमसे पूछा गया समय क्या होगा, तो सिंपल सी बात है, एक जीरो से एक जीरो काटो, एक जीरो से एक जीरो काटो, 4 से ये 10 बार, 4 से ये 3 बार, तो ऐसा कर लो छह बटा एक्स बराबर दस बटा तीन, बोलो हाँ। मासूम से दोस्तों चीजों को समझो तो x बराबर आ गया अट्ठारह बटा दस। ये समाज इसे नौ बटा पांच मिनट के नाम से जानेगा। कैसा लगा? नहीं दिखा तो अब दिखेगा। अरे मेरे देवताओं, 120 मीटर चलाना है, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, 4000 मीटर चलोगे क्योंकि 4 किलोमीटर प्रति घंटा यहां से चल रहे हो, तो देखा जाए एक्स मिनट में आप 120 मीटर चलोगे, 0 से 0 काटा 0 0, यानी 6 मिनट में 10 मीटर एक तरीके से, समझ गए ना, एक तरीके से। तो वो एक तरीका नहीं, वो ऐसे छह अपॉन एक्स दस अपॉन एक्स बारह, समझ, ए, अच्छा ये काट दिया था, दस अपॉन तीन, दस अपॉन तीन, तो छह अपॉन एक्स दस बटा तीन ऐसे। अगर इसमें कोई तकलीफ है कि सर हम नहीं कर पाएंगे, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस ये है, स्पीड, स्पीड चार किलोमीटर प्रति घंटा, तो चार हजार मीटर लिख दो अपॉन साठ मिनट लिख दो, क्योंकि आंसर मिनट में आ रहा है प्यारे दोस्तों। उसके बाद क्या करो, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो ऐसे काट लो, टी बारह बटा चालीस ऊपर छह हो गया, बरछंग बहत्तर होता है, बहत्तर बटा चालीस, आठ से ये नौ बार में, आठ से ये पांच बार में, नौ बटा पांच इज द राइट आंसर। चाहे ऐसे खिचड़ी पकाओ चाहे वैसे खिचड़ी पकाओ, पकनी खिचड़ी है, ठीक है। तो नौ बटा पांच is the right answer of this question. कैसा लगा ईमानदारी से बताइए। चलिए ठोको ठोको लाइक, बोलो हाँ। सभी लोग सत्तर नंबर क्वेश्चन लगाइए, पूछता है भारत। जी हाँ दोस्तों, निरंतर पढ़िए, प्यार से सीखिए, और पढ़ाया तो जा ही रहा है। जो आपके भाई बहन, छोटे भाई बहन या बड़े भाई बहन एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हो, साढ़े बारह बजे चालीस सेट उनको फ्री में पढ़ाए जा रहे हैं। पहले आज पांचवां सेट पढ़ाया जाएगा, जी हाँ, फिर उसके बाद धीरे से उनको दो दो सेट करके भी पढ़ाया जाएगा। प्यारे दोस्तों, कहता है अशोक भाई अपनी मासिक आय का दस परसेंट व्यय करता है और प्रति माह चौवन सौ की बचत करता है, उसकी मासिक आय ज्ञात कीजिए। दस परसेंट व्यय करता है यानी नब्बे परसेंट बचाता है, और यही नब्बे परसेंट बराबर चौवन सौ के, तो हंड्रेड परसेंट का मान पूछा गया। प्यारे दोस्तों, आप देखो नब्बे में किसका गुणा करें कि चौवन सौ हो जाए, तो आप कहोगे साठ का, इसमें भी साठ का गुणा कर दो, छह हजार इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर सिक्स थाउजेंड आएगा, सत्तर का। चलिए तिहत्तर नंबर सीखिए, मगर प्यार से और मोहब्बत से, प्यार और मोहब्बत से। दो मीटर लंबा एक पर्यवेक्षक एक मीनार से इतने मीटर की दूरी पे है। प्यारे दोस्तों, ये एक पर्यवेक्षक है जिसकी लंबाई दो मीटर है और ये एक मीनार से डेढ़ सौ रूट थ्री मीटर की दूरी पर है। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, प्रेक्षक की आंख से मीनार के शीर्ष का उन्नयन कोण, तो प्रेक्षक की आंख यहां कहीं होगी, आंख ऊपर ही होती है और इसका उन्नयन कोण साठ डिग्री है, ये साठ डिग्री, तो ये भी दो मीटर होगा और ये एक सौ पचास रूट थ्री होगा।
कहते क्या है प्यारे दोस्तों, चीजों को समझो। जब हम 90 के साथ 60 देखते हैं तो एक और रूट थ्री का रेशियो होता है, एक बराबर एक सौ पचास रूट थ्री, तो रूट थ्री एक सौ पचास root three into root three जो कि साढ़े चार सौ होता है। जी हाँ, ये साढ़े चार सौ और दो जोड़ोगे तो चार सौ बावन इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर 452 आएगा, तिरसठ है, तिहत्तर नंबर का। चौहत्तर नंबर लगाइए। याद रहे हमने हाइट एंड डिस्टेंस भर भर के यूट्यूब में पढ़ाया है। आप कोई भी टॉपिक, अगर आपको टॉपिक में कोई डाउट हो उस टॉपिक का नाम लिखो, आगे Prakash sir math लिख दो, आपको दिल खुश हो जाएगा। सर जी वॉल्यूम 2 आ गया है, मालूम चल गया है मेरे भाई, पटना में अवेलेबल है, अभी लखनऊ में नहीं पहुंचा। जी हाँ दोस्तों, समय लगेगा, और लखनऊ में अगर पहुंच गया तो फिर हमें ढूंढने में, दुकान ढूंढो फिर लेके आओ, समय लगता है। मैं ऑनलाइन बुकिंग करूंगा तभी आ पाएगा। दो जहाज एक लाइट हाउस के दोनों ओर समुद्र में नौकायान कर रहे हैं। जहाजों से देखे जाने पर लाइट हाउस के शीर्ष के उन्नयन कोण 45 और 60 है। मासूम से दोस्तों चीजों को समझना, ये उन्नयन कोण 45 है और ये उन्नयन कोण 60 है। यस या नो? यदि लाइट हाउस की ऊंचाई 81 मीटर है, ये लाइट हाउस है, इसकी ऊंचाई 81 मीटर है, तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी बताइए, दोनों जहाजों के बीच की दूरी बताइए, दोनों जहाजों के बीच की दूरी। मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर ये 45 डिग्री है तो रेशियो वन इज टू वन का हो जाएगा। ये 60 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, 60 डिग्री तो रेशियो वन इज टू रूट थ्री का हो जाएगा। पर देखा जाए दोनों केस में हाइट समान होना चाहिए, इसलिए यहां रूट थ्री और यहां रूट थ्री, मतलब ये दूरी हो जाएगी रूट थ्री प्लस वन और हाइट रूट थ्री हो जाएगा। अब खेला देखो, कहते हैं कि रूट थ्री बराबर इक्यासी मीटर के है, बोलो हाँ, तो एक बराबर इक्यासी अपॉन रूट थ्री, हमसे कह रहा है दोनों के बीच की दूरी, तो रूट थ्री प्लस वन का इत्थे इंटू रूट थ्री प्लस वन का उत्थे इंटू, और यही इसका आंसर है। तो इक्यासी upon root three, root three plus one is the right answer, that means option number A. बोलो हाँ कि सर समझ गए।
चलिए, एक बच्चा कह रहा है सर इसका दो दो सेट कराइए, दो दो नहीं हम चार चार करा दें। अरे देवता, दिन में चार क्लासेस यूट्यूब में पढ़ाते हैं, इंसान है, फोटो खींचोगे ना और एक सेट की फोटो स्क्रीन ले लेके सेट करने में। पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए। प्यारे दोस्तों, बात को हमारे समझो, बहुत समय लगता है धीरे धीरे सेट करने में, बीच में सर्वर भी जा रहा है, थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे। कहता है फोर इंटू फाइव, चलो लिख देते हैं इस क्वेश्चन को, फोर इंटू फाइव डिवीजन में टू माइनस का eight into seven plus nine minus three plus two, yes या नो। देखा यह जाए कि यहां पर ये एक चीज समझो, दो से भाग दोगे और चार का गुणा तो ये दस ही हो जाएगा, इसका कैलकुलेशन दस ही आएगा, ठीक है। माइनस आठ सत्ते छप्पन ऐसे हो गया, नौ ऐसे, माइनस का पांच। अब मोटा मोटा देखो कितना आएगा। देखा जाए इस समाज में नौ और दस, उन्नीस पॉजिटिव है और छप्पन पांच इकसठ निगेटिव है, यानी माइनस का बयालीस आंसर आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर माइनस का फोर्टी टू आएगा, सेवेंटी फाइव का। ये किस्मत है जिसके में ये क्वेश्चन आया कि विकास एक कार पंद्रह दिन में पूरा करता है, बबलू उसी कार को दस दिन में। विकास पंद्रह दिन में और बबलू दस दिन में, एलसीएम तीस आया। किस्मत है, दो बटा तीन, छह से भाग दे दो, पांच इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का आंसर पांच घोषित कर दो, सॉरी छह घोषित करोगे, दो तीन पांच से भाग दोगे छह आएगा, ज्यादा जल्दी में गड़बड़ हो जाएगा। छह इज द राइट आंसर. समझ गए मेरे भाइयों? बोलो हाँ। अरे देवता, एक किसी काम को पंद्रह दिन में, बी दस दिन में, एलसीएम तीस आया, ए की कार्य क्षमता दो, बी की कार्य क्षमता तीन, तीन दो पांच से भाग दोगे छह, इसका राइट आंसर आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी लगाइए, मगर प्यार से, हर चीज को पढ़िए, बहुत धैर्य पूर्वक पढ़िए और प्यार से सीखिए। कहता है x cos पैंतालीस, x ऐसे cos पैंतालीस की वैल्यू आती है one by root two, yes या नो? cos पैंतालीस होगा one by root two. Sine एक सौ बीस, साइन एक सौ बीस का मतलब cos तीस, cos तीस की value root three by two होती है बच्चा, बोलो हाँ। फिर साइन साठ, साइन साठ भी रूट थ्री बाई टू ही होता है, बराबर माइनस का x प्लस वन, क्योंकि साइन नब्बे तो आप भी जानते हो, ये माइनस का x ये इधर आया तो ये हो गया ऊपर root three upon two root two, प्लस का एक्स ये उत्थे भेज दो, one minus root three by two, यानी ये two minus root three by two हो गया। यहां इसमें एलसीएम ले लो तो रूट थ्री एक्स मतलब root three plus two root two upon two root two x ऐसे और माइनस का two root three by two, happy birthday, two का इंटू कर दो तो टू रूट टू माइनस का तीन दूना छह ऐसे और नीचे root three plus two root two, ये एक्स आ गया। The right answer of this question guys two root two minus root six upon root three plus two root two, option number C नजर आ रहा है, बाकी आप चेक कर लीजिएगा। जी हां दोस्तों, कैसा लगा? चलिए जयपुर कैरियर पावर से स्टूडेंट पढ़ते रहिए मेरे भाई बहुत अच्छे से, अंकित राजपूत जी। चलिए तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सर इसका पीडीएफ कहां से मिलेगा? किताब खरीदो, इसका पीडीएफ हम कहां से दे दें, आप खुद ही सोचो। हम इसको फोटो खींच के तुम्हें देंगे, तुरंत कॉपीराइट्स का इश्यू आ जाएगा, इनका भी यूट्यूब चैनल है, समझ गए तुम अभी कहां जानो, ठीक है। हाँ कुछ टीचर दे सकते हैं, वो महान है, उनको कोई जानता है नहीं तो वो दे सकते हैं, हम नहीं दे पाएंगे, ठीक है। हाँ इसके ओरिजिनल सेट दे सकते हैं, प्रकाश अवस्थी ऐप में जाइए, ओरिजिनल सेट सारे पड़े हुए, वो आप डाउनलोड कर लीजिए, वो आप देखिए, प्रकाश अवस्थी ऐप नहीं Telegram ग्रुप में, ठीक है, वो आप कर सकते हो ओरिजिनल वाले। भाई है तो क्वेश्चन वही ना, कहता है थ्री डिवाइड फाइव माइनस का आठ का चार, इस सेट में दो तीन बोर्ड मास के क्वेश्चन आ गए, प्लस थ्री इंटू ब्रैकेट में एट डिवीजन में टू माइनस का फोर प्लस थ्री, ये क्वेश्चन है। मासूम से दोस्तों याद रहे, सावधानी हटी, आंसर गलत। देखो तीन डिवाइड बाय पांच यानी तीन बटा पांच, आठ चौका बत्तीस ऐसे रख दो। यहां देखो ये चार आया, चार में से चार गया, माइनस का तीन, माइनस तीन तो माइनस का नौ हो गया। यस या नो सर कैसे? ये माइनस का सात हुआ तो यहां से माइनस का तीन आया, माइनस तीन गुणे, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करो, तीन ऐसे सोलह बत्तीस पंजा एक सौ साठ और नौ पना पैंतालीस बटा पांच, मतलब माइनस का दो सौ दो बटा पांच आंसर आएगा। The right answer of this question minus का 202 अपॉन फाइव हो जाएगा, इक्यासी नंबर का। चौरासी नंबर पढ़िए, मगर प्यार से, मोहब्बत से। कोई क्वेश्चन में डाउट हो उसे आप क्या करो, गोला बनाइए और दोबारा देखिए।
दोबारा देखिए, ये वीडियो यूट्यूब में पड़े रहेंगे तो आप दोबारा भी देख सकते। क्वेश्चन नंबर 84 क्या कहता है? One plus cos two A, one minus cos two A, one plus cos two A, one minus cos two A का मान ज्ञात कीजिए, जबकि ए अशून्य है। प्यारे दोस्तों, आप भी जानते हो कि cos 2a की जो वैल्यू होती है वो two cos square A minus one और one minus two sine square A होती है। उठाकर बस यही रखना है। जब आप रखोगे तो one plus two cos square A minus one और वन, यहां पहले निगेटिव वन और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। कहते हैं इससे ये निपटा, इससे ये निपटा, टू से टू निपटा, cos square A upon sine square A बाहर आएगा तो कॉट ए हो जाएगा, क्योंकि cos A upon sine A जिसे ये समाज कॉट ए के नाम से जानेगा। The right answer of 84 number question cot A हो जाएगा। 48 और 65 का एलसीएम बताइए, 3120 होगा। सर क्यों? ऑप्शन देखो, पहला 48, दूसरा 65, फिर एक, तो ये तो होना ही नहीं है। 48 65 का एलसीएम 65 से ज्यादा ही होगा, जो कि 3120 ही होगा। पिचासी का आंसर, दिमाग लगाना ही नहीं है। 86 से 89 तक क्वेश्चन करेंगे प्यारे दोस्तों। उससे पहले हम आपको बता दें क्या टेस्ट बुक में ऑफर चल रहा है, जबरदस्त ऑफर स्पीड टेस्ट में। लाइफ टाइम पास, पास का मतलब 3 साल की वैलिडिटी के साथ आपको पास मिलता है। ये 699 का हो गया है, पर अभी आप दशहरे ऑफर में खरीदेंगे और PA10 का कोड लगाएंगे, PA10 से 209 रुपए आपको ऑफ मिलेंगे। कितने? 209 रुपए। मतलब जबरदस्त ऑफर आपको हमने प्रोवाइड करवा दिया है। PA10 का मतलब 30% एक तरीके से ऑफ हो रहा है। जी हां दोस्तों, तो हमेशा याद रखो किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है, स्पीड टेस्ट जरूरी है। और टेस्ट बुक सभी एग्जाम के स्पीड टेस्ट एक साथ दे देता है बल्क में, ये लो लगा लो। और सिलेक्शन तभी होता है जब आप स्पीड टेस्ट लगाते समय अपना कंपैरिजन दूसरों से करोगे, तभी तो आगे बढ़ोगे। भाई अगर हम स्पीड टेस्ट दे रहे हैं, 1000 के अंदर रैंक आ रही है और वैकेंसी 10,000 है, तो हमारे तो अब श्योर है और पेपर भी अच्छा हो जाना है। क्यों? कॉन्फिडेंस लेवल इतना अच्छा होगा कि पहले हमारे 1000 रैंक आ रही थी, इतने लोग टेस्ट बुक में फॉर्म भरे हुए हैं, मतलब स्पीड टेस्ट देते हैं और वहां हम अच्छा कर रहे हैं, तो हर जगह फिर अच्छा ही कर रहे हैं। ठीक है, चलिए बाकी डिस्क्रिप्शन देख लेना। तो प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपके सामने है, इसे धैर्यपूर्वक समझेंगे। 86 से 89 नंबर, 86 से 89 नंबर को देखेंगे, क्या कहता है। थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा क्योंकि इसमें एक और क्वेश्चन है।
कहता है नीचे दिए गए महीनों में से किस महीने में बिक्री जनवरी से जुलाई की अवधि के दौरान हुई औसत बिक्री के लगभग है, लगभग है, नियरेस्ट में है। तो देखो इसमें जो वैल्यू है पहली 200 को टच कर रही है, फिर 300 को टच कर रही है, फिर 100 को टच कर रही है, फिर 200 को टच कर रही है, फिर 400 को टच कर रही है, फिर 500, फिर 600 को। मोटा मोटा जोड़ी लेते हैं, 200 और 300 500 और 100 600, 600 200 800, 800 और 4 1200, 1200, 1200 और 11 2300, मतलब सभी को जोड़ोगे तो 2300 आएगा, 2300। कितने? जनवरी से लेकर जुलाई तक 7 महीने होते हैं। भाग दो, सात या इक्कीस, तीन बार में, फिर बिस्सा आएगा 7 दूनी, मतलब तीन, अ, 320 से बड़ा होगा, 320। अब हम पूरा भाग नहीं देते, असली बात ये 320 से बड़ा होगा। अब 300 के नियरेस्ट में कौन सा महीना है? 300 के नियरेस्ट में महीना कौन सा है? फरवरी है। फरवरी 300 है और मई 400 है, तो 300 से बड़ा भाग देने ही पड़ेगा। 329, 21, 328 के आसपास, तो हम लोग 300 ले लेंगे और ये फैब वाला मंथ होगा। कौन सा महीना होगा? फरवरी, क्योंकि फरवरी 300 में है और जो आप, अ, मई है वो 400, 400 बहुत ज्यादा होता है, तो अप्रोक्स में फरवरी महीना ले लो मेरे भाई, फरवरी महीना ले लो। चलो फिर 87 में कहता है जुलाई माह में हुई बिक्री जनवरी माह में हुई बिक्री का कितना गुना है? जनवरी में 200, जुलाई में 600, 3 गुना है, क्योंकि 200 का 3 गुना 600 होता है, बच्चा बच्चा जानता है। फिर हमसे कहता है इस क्वेश्चन में कि जनवरी से मार्च और मार्च से जून की अवधि के बीच बिक्री में हुए औसत प्रतिशत वृद्धि लगभग कितना होगा। लो पहले औसत, फिर प्रतिशत, फिर वृद्धि बताना है, बताया जाएगा। देखो जनवरी से मार्च, जनवरी से मार्च, जनवरी में 200, फरवरी में 300 और मार्च में 100, 200, 300 और 100, ये हो गया 600, ये 600 हो गया। और अप्रैल मई जून, अप्रैल में 200, मई में 400 और जून में 500, तो 1100 हो गया, ये 1100 हो गया। एक सेकंड, 5 4 9 2 11, ठीक है, ये 1100 हो गया। अब औसत कह रहा है तो 3 और इसी का प्रतिशत, तो ये सब फर्जी वाला है, 3 से 3 गया, 6 से कोई चीज 5 होती है तो दोनों का अंतर कितना है, 6 से 11 होती है तो अंतर 5 है, डिवाइड बाय 6 गुणे 100। प्यारे दोस्तों हम भी जानते हैं कि 1/6 को 16 से ही 2/3% कहते हैं, तो यहां पर जो आ रहा होगा, अरे ऐसे भाग दो, ये 50 हो गया ना, अर्थ 6 से भाग दोगे अड़छंग अड़तालीस आठ, फिर 30, 83। तो देखो 83% के आसपास कुछ है, एक ही ऑप्शन है, अप्रॉक्स में 83% हो जाएगा। तो right answer of this question guys 83% approx में। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा पिछले महीने की तुलना में निम्न से किस महीने में बिक्री का प्रतिशत सर्वाधिक था। एक चीज देखो, बिक्री का प्रतिशत बोला गया है, प्रतिशत बोला गया, एक सेकंड, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा। देखा जाए पहले जनवरी है फिर फरवरी, जनवरी में 200, फरवरी में 300, तो पचास परसेंट बढ़ा, और फरवरी से मार्च में घट रहा है तो नहीं देखेंगे। फिर मार्च से अप्रैल में देखो, मार्च में 100 है और अप्रैल में 200 है, तो 100 से 200 मतलब 100% इंक्रीमेंट हो गया। और अप्रैल से मई में देखो, अप्रैल में 200 है और मई में 400 है, तो 200 से 400 पहुंच रहा है तो भी 100% इंक्रीमेंट हो गया। इसके दो आंसर मुझे लग रहे हैं, पहला आप अप्रैल भी बोल सकते हो, दूसरा मई भी बोल सकते हो। तो जो ऑप्शंस पे गए तो पिछले महीने की तुलना में तो अप्रैल भी आंसर है, मई भी आंसर है, पर ऑप्शन में पहले कौन आ रहा है, तो ऑप्शन में पहले मई आ रहा है, इसलिए एग्जाम में मई को सही कर दिया गया होगा। जी हां दोस्तों, इसलिए एग्जाम में मई को सही कर दिया गया होगा, पर आंसर दो आ रहे हैं, अप्रैल और मई। आप लोग बताइए क्वेश्चन नंबर 89 का आंसर। तो इसमें ऑप्शंस के अकॉर्डिंग प्यारे दोस्तों बढ़ेंगे। तो इस क्वेश्चन में आप याद रखना कि देखो आंसर दो होंगे, अप्रैल भी होगा मई भी होगा, पर आप मुझे पहले बताओ अगर मई मिल गया है सबसे ज्यादा तो अप्रैल को क्यों चेक करेंगे जाके, क्योंकि पहला ही आंसर हो गया। ठीक है, तो पेपर वालों ने शायद इसका आंसर मई सही किया है, पर मुझे दोनों लग रहे हैं। बाकी आप अपने विचार बताइए, पूछता है भारत। ठीक है, तो मई इज द राइट आंसर आप ले लेंगे, क्योंकि जो पहले आएगा उसी को, जैसे दो वैकेंसी है, पहले जो आया उसको दे दिया, असली बात यह हुआ। तो आशा यही है कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। प्यारे दोस्तों 26 सेट हो गए, आने वाले समय में 6 सेट और भी करा दिए जाएंगे और ये कंप्लीट कर दिया जाएगा। और उसके बाद आने वाले सेट जो कि 32 आएंगे तो उसमें क्या करेंगे, लाइव क्लास फ्री रखेंगे, जिससे कि आप बिल्कुल डेडिकेट, मतलब बिल्कुल फिक्स टाइम पे आओ और पढ़ के जाओ। और नहीं तो जहां जेब से 10 रुपया निकलेगा ना, उसी वक्त सब लाइव आ जाओगे और लाइन से आ जाओगे और पढ़ोगे। ठीक है, तो बस अभी के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और इतना कुछ पढ़ा दिया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखिए, खुशी मिलेगी। तो जय हिंद, जय भारत।